आम जनता जैसे ही अपनी परेशानियों को पहचानने के करीब होती है, धर्म संप्रदाय से जुड़े कुछ ऐसे मुद्दे उठा दिए जाते हैं जिसके शोर में वास्तविक मुद्दे गायब हो जाते हैं। नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ऐसे ही मसले की जिसे महंगाई, बेरोजगारी के बरक्स एक बार फिर मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है। बात है मथुरा की, बात है श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह से जुड़े विवाद की। हम जानेंगे कि क्यों शाही ईदगाह में सर्वे कराने की मांग हो रही है, शाही ईदगाह और श्री कृष्ण जन्मभूमि को लेकर कब शुरू हुआ है विवाद, इतिहास को लेकर क्या-क्या दावे किए जाते हैं।
ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
मथुरा की सिविल कोर्ट ने श्री कृष्ण जन्म स्थान और शाही ईदगाह की विवादित जमीन का सर्वे कराकर हर हाल में 20 जनवरी तक रिपोर्ट सौंपने के आदेश दिए हैं। शाही ईदगाह में सर्वे के लिए माहौल तब तैयार हुआ जब पिछले साल 8 दिसंबर को हिंदू सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष विष्णु गुप्ता ने आवेदन दिया। सिविल जज सीनियर डिवीजन थर्ड ने 22 दिसंबर को फैसला सुनाते हुए आदेश दिया कि कोर्ट अमीन इस मामले में रिपोर्ट सौंपे। शाही ईदगाह के सर्वे को लेकर अगर दोनों पक्षों की दलीलों पर नजर डालें तो हिंदूवादी पक्ष कहता है कि इस मसले पर 1832 से 1968 के बीच 9 केस कोर्ट में चले, सभी में हिंदू पक्ष जीता। यहां मंदिर से मस्जिद की ओर दरवाजा और हिंदू प्रतीक चिन्ह मौजूद हैं। हिंदूवादी पक्ष शाही ईदगाह मस्जिद को लेकर दावा करता है कि औरंगजेब ने Kashi और मथुरा में मंदिर तोड़वाकर मस्जिद बनवा दी। दावा है कि औरंगजेब ने उन्नीस सौ उनहत्तर में Kashi में विश्वनाथ मंदिर तोड़वाया था और 1670 में मथुरा में भगवा केशव देव का मंदिर तोड़ने का फरमान जारी किया था। इसके बाद Kashi में ज्ञानवापी मस्जिद और मथुरा में शाही ईदगाह मस्जिद बना दी गई, जबकि मुस्लिम पक्ष के तर्क हैं कि ईदगाह में कोई हिंदू प्रतीक चिन्ह नहीं है, ये ईरानी मुगल कला से बनी है। दावा किया जाता है कि इस पूरे विवाद की कहानी 1670 से शुरू हुई, जब मुगल शासक औरंगजेब ने श्रीकृष्ण जन्मस्थान कहे जाने वाले क्षेत्र को ध्वस्त करने का फरमान जारी किया। जिस मंदिर को ध्वस्त किया गया उसे 1618 में बुंदेला राजा यानी ओरछा के राजा वीर सिंह बुंदेला ने 33 लाख मुद्राओं में बनवाया था। कहा जाता है कि मुगलों का राज होने की वजह से यहां हिंदुओं के आने पर रोक लगा दी गई। नतीजा ये हुआ कि 1770 में गोवर्धन में मुगलों और मराठाओं में जंग हुई, इसमें मराठाओं की जीत हुई। इसके बाद वहीं पर मराठाओं ने फिर से मंदिर का निर्माण करवाया।
कहा जाता है कि मराठाओं ने ईदगाह मस्जिद के पास ही तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन पर भगवान केशव देव यानी श्री कृष्ण का मंदिर बनवाया, लेकिन धीरे-धीरे ये मंदिर भी जर्जर होता चला गया। कुछ सालों बाद आए भूकंप में मंदिर ध्वस्त हो गया और जमीन टीले में तब्दील हो गई। फिर 1803 में अंग्रेज Mathura आए और 1815 में उन्होंने कटरा केशवदेव की जमीन को नीलाम कर दिया। इसी जगह पर भगवान केशवदेव का मंदिर था। बनारस के राजा पटनीमल ने इस जमीन को खरीद लिया। 1920 और 1930 के दशक में जमीन खरीद को लेकर विवाद शुरू हो गया। मुस्लिम पक्ष ने दावा किया कि अंग्रेजों ने जो जमीन बेची उसमें कुछ हिस्सा ईदगाह मस्जिद का भी था। फरवरी 1944 में उद्योगपति जुगल किशोर बिरला ने राजा पटनीमल के वारिसों से यह जमीन साढ़े तेरह हजार रुपए में खरीद ली। आजादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में श्री कृष्ण जन्मस्थान ट्रस्ट बना और ये तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन Krishna Mandir के लिए इसी ट्रस्ट को सौंप दी गई। हालांकि इतिहास के पन्नों में लिखी Mathura जमीन की इन बातों में बहुत से महज दावे हैं कि जमीन को कैसे खरीदा गया और बेचा गया और यहाँ क्या हुआ करता था और क्या तोड़ा गया। साल उन्नीस सौ तिरपन के अक्टूबर से उन्नीस सौ अट्ठावन तक रामकृष्ण जन्मभूमि मंदिर निर्माण चला और इसे शाही ईदगाह से बिल्कुल सटा कर बनाया गया। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में श्री कृष्ण जन्मस्थान सेवा संगठन नाम की एक संस्था का गठन हुआ। हालांकि कानूनी तौर पर इस संस्था का तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन पर हक नहीं है। 12 अक्टूबर 1968 का दिन महत्वपूर्ण था, जब श्री कृष्ण जन्मस्थान सेवा संस्थान ने शाही मस्जिद ईदगाह ट्रस्ट के साथ एक ऐतिहासिक समझौता किया। इसमें तय हुआ कि तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन पर मंदिर और मस्जिद दोनों बने रहेंगे। हालांकि श्री कृष्ण जन्मस्थान ट्रस्ट आज भी इस समझौते को धोखा बताता है। फिलहाल आपको बता दें कि मौजूदा वक्त में तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन में दस दशमलव नौ एकड़ जमीन का हिस्सा श्री कृष्ण जन्मस्थान के पास है, जबकि बचा हुआ दो दशमलव पांच एकड़ शाही ईदगाह के पास है। उपासना स्थल कानून क्या कहता है, इसे भी जान लेते हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन देश में जो भी धार्मिक स्थल और महत्व की इमारतें जिस स्थिति में थीं, आज भी उसी स्थिति में रहेंगी। उनका नियंत्रण जिसके पास है उसी के पास रहेगा। उनके धार्मिक स्वरूप और संरचना में किसी भी तरह का बदलाव नहीं हो सकता। इस कानून में सिर्फ अयोध्या के मामले को अलग रखा गया था, इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट इस पर कोई फैसला कर सका। लेकिन इस कानून को दरकिनार कर अब एक बार फिर Kashi और Mathura के मुद्दे को हवा दी जा रही है। नारा लगाया जा रहा है, कि अयोध्या बस झांकी है, Kashi Mathura बाकी है। हालाँकि आप और हम सब जानते हैं कि इस समय हमारी और आपकी सबकी ज़रूरत क्या है। ज़रूरत है अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य व्यवस्था और रोजगार की। ज़रूरत है बढ़ती महंगाई को कम किए जाने की। लेकिन अफसोस, इस सब पर सोचने और काम करने के लिए हमारी सरकारों और उनसे जुड़ी संस्थाओं और हमारे कथित धार्मिक संगठनों के पास न समय है, न इच्छा शक्ति। न्यूज़ क्लिक के ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें, हमारी हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट को पढ़ते रहें। शुक्रिया।